kajol devgan मुखर्जी एक बॉलीवुड अभिनेत्री हैं। kajol नब्बे की दशक की बेहतरीन अभिनेत्रियों में से एक है। फिल्म जगत में वह kajol नाम से जानी जाती हैं। उन्होंने बॉलीवुड की कई बेहतरीन फिल्मों में अभिनय किया है। kajol अब तक के अपने फिल्मी सफर में छह फिल्म फेयर अवार्ड अपने नाम कर चुकी हैं। का, kajol कई सारी लघु फिल्मों में भी अभिनय कर चुकी हैं। आइए जानते हैं इनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में। दोस्तों, kajol का जन्म 5 अगस्त 1974 को महाराष्ट्र के मुंबई। वह एक फिल्मी परिवार से ताल्लुक रखती हैं। kajol दिवंगत निर्माता निर्देशक सोमू मुखर्जी और पूर्व अभिनेत्री तनुजा की बेटी हैं। kajol की एक बहन है जिसका नाम तनीषा मुखर्जी, वह भी अभिनय की दुनिया में सक्रिय हैं। kajol दिवंगत एक्ट्रेस नूतन की भांजी भी हैं। इतना ही नहीं, kajol के नाना नानी भी भारतीय सिनेमा का हिस्सा रहे हैं। kajol का पूरा पैतृक परिवार भी बॉलीवुड का एक अभिन्न हिस्सा रहा है। उनके पिता के भाई जॉय और देव मुखर्जी भारतीय फिल्म निर्माता थे, तो वह उनके दादाजी एक फिल्मकार भी थे। उनके चचेरे भाई बहनों में रानी मुखर्जी, शर्बाना मुखर्जी और मोहनीश बहल शामिल, जो कि फिल्म जगत में सक्रिय हैं। उनके चचेरी भाई अयान मुखर्जी बॉलीवुड के प्रसिद्ध निर्देशक हैं। आइए जानते हैं इनकी मैरिटल स्टेटस के बारे में। kajol की शादी अभिनेता ajay devgn से 24 फरवरी सन 1999 को हुई थी। जिस समय kajol की शादी हुई थी उस समय वह बॉलीवुड की लीडिंग एक्ट्रेस में शुमार थी। आलोचकों ने kajol के शादी के फैसले को गलत ठहराया था। आलोचकों का कहना था कि शादी के बाद kajol का दोस्तों, kajol ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत मान ली थी। उनकी पहली बॉलीवुड डेब्यू फिल्म बेखुदी थी। हालांकि फिल्म तो कुछ खास नहीं चली थी, लेकिन आलोचकों को उनका अभिनय बेहद पसंद आया। इसी के चलते उनके पास फिल्मों की लाइन लग गई। उसके बाद सन उन्नीस सौ तिरानवे में kajol अब्बास मस्तानी की फिल्म बाजीगर में नजर आई। इस फिल्म में उनके साथ शाहरुख खान और शिल्पा शेट्टी भी थे। kajol की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई और फिल्म में लोगों को शाहरुख खान kajol की जोड़ी बेहद पसंद आई थी। साल 1955 में kajol की दो फिल्में करण अर्जुन और Dilwale Dulhania Le Jayenge back to back hit हुई। फिल्म Dilwale Dulhania Le Jayenge के लिए kajol को फिल्म फेयर के बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। kajol ने अपने बॉलीवुड करियर में कई बेहतरीन फिल्में की और उसी में शामिल है गुप्त। फिल्म गुप्त में kajol एक नकारात्मक किरदार में नजर आई थी और उनके किरदार को लोगों ने बेहद पसंद किया। इतना ही नहीं, उन्हें इस फिल्म के लिए Filmfare best in negative role award से भी सम्मानित किया गया। साल 2001 में फिल्म कभी खुशी कभी गम के बाद kajol ने फिल्मी दुनिया से एक लंबा ब्रेक लिया।
इस दौरान उन्होंने एक बेटी को जन्म दिया। साल 2006 में एक बार फिर kajol ने फना से अपनी धमाकेदार वापसी की। फिल्म फना में kajol एक अंधी लड़की की भूमिका में नजर आई थी, जिसे कश्मीरी आतंकवादी से प्यार हो गया था। इस फिल्म में उनके अपोजिट आमिर खान नजर आए थे। फिल्म सुपरहिट हुई। और आइए जानते हैं kajol के बारे में रोचक तथ्य। kajol मुखर्जी खानदान की चौथी पीढ़ी हैं। kajol वेटरन एक्ट्रेस रत्नाबाई की परपोती है। kajol बॉलीवुड की अकेली ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्हें नेगेटिव रोल के लिए फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया। kajol बॉलीवुड की दूसरी अभिनेत्री हैं जिन्हें पांच film fair best actress award से नवाजा गया। kajol की मौसी नूतन को भी पांच film fair best actress award से सम्मानित किया जा चुका है। आप जानते हैं कि बाजीगर में प्रिया चोपड़ा के रोल के लिए डायरेक्टर की पहली पसंद श्रीदेवी थी, लेकिन उन्होंने डेट्स ना होने के कारण फिल्म निर्देशक को मना कर दिया और फिल्म आकर गिरी kajol की झोली में। इसके साथ ही kajol की ये फिल्म पहली सुपरहिट फिल्म साबित हुई। सिल्वर स्क्रीन पर kajol शाहरुख की जोड़ी ने हमेशा हिट फिल्में दी हैं। निर्देशक करण जौहर kajol को अपना लकी चार्म मानते हैं, इसलिए वह उनकी फिल्म की हीरोइन होती हैं या फिर उनका फिल्म में कैमियो। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक अवश्य करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।